हलो फ्रेंट्स आज पांच जन्वरी दोजार तेइस थर्ज्डे एक्सपारी डे तो आज का पोजिशन हम देखते हैं आज टोटल प्रॉफिट ट्वेट ट्वेट्टी टू थाउजन नाइन फॉर्टी फाइफ का हुए है कि देखें काफी सारी ट्रेट्स हमने लिया था हुआ और्डर्स भी 30 प्लस हो गए 30 प्लस ने एक्चली 30 ओर्डर्स होए है इसमें हम डेटेल्स में जाएंगे पहले आज वह चार्ट देखते हैं अचली आज इंटरनेट स्लो है मंबई में है रीजन पता नहीं क्या है कि देखते हैं पहले निफ्टी का चार्ट देखते हैं कि इसमें तो ओपन हाई बना हुआ था तो मौनिंग के फिफ्टी निफ्टी का चार्ट देखते हैं कि देखें इसमें तो ओपन हाई बना हुआ था तो मौनिंग के फिफ्टीन मिनट्स और टैन मिनट्स केंडल में ही कन्फर्म हो गया था कि आज बेरिस्ट्रेट रहेगा देखें पूरा डाउंट्रेंड मार्किट शाम को आकी ही तोड़ा इसमें रिकवरी हुआ है आफ्टर वन थाटी इसमें रिकवरी हुआ है अब ब्रिक का भी चार्ट देखते हैं तो देखें सेम इसमें फ्यूचर के शार्ट में इसमें भी ओपन हाई था वो ब्रेक हुआ बट्ट वो सस्टेन नहीं गर पाया वापिस नीच आया और फिर वो पूरे दिन मार्केट न ब्रेक जिसके मार्निंग की शॉट में ने बताया था आपको कल इवनिंग में मनें 18,000 150 की कॉल बाइ की थी और 200 की सेल की थी तो मार्निंग में इसमें 200 रुपीज आगे थे इस देखें 200 की कॉल में 700 150 की कॉल में 490 इसके बाद मैं 18,000 का पूट पहले दो लोट 28 पे लिया उसके 5-10 मिनट बाद ही मार्केट जब थड़ा उपर गया इसमें मैं 30 वैल्यू एड की 18 रुपीज पे और उसको मैंने 15 मिनट तक होल्ड किया इसमें में मेरको प्रॉफिट हुआ 18,000 की पूट ये देखें 200 कॉइंटिटी मैंने बाइ की एवरेज प्राइस 23 और 32 की एवर इसमें प्रॉफिट रहा उसके बाद ये मैंने 949 में इसमें से एक्जिट कर गया था उसके बाद मैंने बैंक निफ्टी में मैंने एंट्री की और ये काफी इंट्रेस्टिंग रहा आज का ट्रेड 42 800 का असपास मार्केट चल रहा था इस पॉट का तह मैंने 42 700 का पूट द इसको होल्ड गया तो 42 700 का पूट जो 82 पे लिया था यह 136 हो चुका था और 75 का कॉल 39 हो गया था तो देखते हैं 42 700 का पूट हां 42 700 का पूट देखिए 100.80 एबरेज प्राइज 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 एटीड और सेलिंग प्राइज 136 700 का पूट 900 का कॉल में में लॉस हो था 75 के लिए 39 पे शेल किया 3600 के प्राइज में लॉस हो था ठीक है फिर इसको मैंने कंटिन्यू रुखा काफी देए कि इसमें जब निकल गए हां उसके बाद मार्किट कि थोड़ी देर सस्टेन रहा उस पे चलता रहा हां बारा उसके बारा साड़े बारा का स्पास हां यह को 42800 की कॉल मैंने बाइज किया था दो लॉट 61 रुपीज पे सबारा विजे का स्पास ठीक है बैंक निफ्ट का चार्ट देखना पड़ेगा इसके लिए 15 माट्स पर देखते हैं कि देखें फ्रेंट्स यह वाला जो केंडल है यह यह पर्टिकुलर केंडल जो बारा विजे पर आपको दिख रहा है इसने साइन दिया था कि मार्केट यहां से रिवर्स हो सकता है तो इसके बैसिप से मैंने दो लॉट्ट मैंने बाइज की थी सवा बारा बुजे हां 61 रुपीज पर इसने कुछ टाइम के लिए मेरेको प्रॉफिट भी दिखाया था बट क्योंकि आज ओवरॉल ट्रेंड माइनस नेगेटिव था तो इसको इवेंचली मैंने लॉस पर ही इसको मैंने क्लोज किया बट जैसे मैं देखा कि मार्केट रि 12-39 वाला आप ओर्डरस देखेंगे 42 700 कॉल एंड 42 500 की पुट इसमें पहले मैंने 4 लॉट एड़ की उसके 15 मिनिट बाद मैंने फिर उसमें 4 लॉट एड़ की और एक बच के 7 मिनिट पर देखेंगे तो मैंने फिर चार लॉट एड़ की मिन्स टोटल कॉंटिटी 300 हो गया थ 12 लॉट 300 कॉंटिटीज और उसको फिर मैंने 15 मिनिट बाद ये तीन वी पोजिशन्स मैंने क्लोज की जो की हम पोजिशन्स में देखेंगे 42 500 का पूट 300 कॉंटिटी 68 पे लिया और 147 की वरिच प्राइस पे निकाला हूं प्रॉफिट इसमें 23,000 कर रहा इंड 42 700 का कॉल 65 का बाइंग प्राइस एंड 41 का सेल प्राइस तो इस ट्रेड के बाद हमारा अवराल प्रॉफिट जो की हमने थर्ड ट्रेड में थर्ड शॉर्ट में में दिखाया था 18,000 क्रॉस हो गया था इसके बाद ज्यादा कुछ नहीं किया हां अंड्र इंड इंड कॉंटिटी पर सेम स्ट्रेटिजी यूज किया और 45,000 एक्स्ट्र प्रॉफिट हमने बना लिया तो फ्रेंट्स टोटल प्रॉफिट 22,000 945 इसमें हम सेंसिबल पर भी चेक करते हैं कि वेरिफाइड पेंडल क्या रहा आज का पॉजिएंस में गए तो देखेजिए 22,000 945 इसमें निफ्टी में प्रॉफिट है 2000 का और बैंक निफ्टी में 20,000 950 का अभी इसको आज की एक सब्सक्राइड है और अच्छा रहा हूं ठीक है फ्रेंट्स देखते हैं नेक्स्ट वीक अपॉर्शनिटी मिलेगी तो इसमें फिर कुछ एंट्री लेंगे तो आज के लिए इतना ही मिलते हैं एक्स टेम थैंक्यू फ्रेंट्स